Good morning students, welcome to my channel Dreams Make Real. बच्चों, my name is Deepali और आज मैं आप लोगों को एट्थ क्लास की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 22 जो कि आप लोगों की मंडे में आनी है और जिसकी डेट 14 दिसंबर 2020 है, आज मैं आपको समझाऊंगी। बच्चों, इस वर्कशीट में हमारा Formal letter writing को ही रिपीट किया गया है। हमने पहले भी Formal letter writing के बारे में पढ़ा था, उसका फॉर्मेट जाना था और आज भी हम इसी को ही रिवीजन करेंगे। Let us revise the format for writing a letter to principal. तो ये लेटर भी हम प्रिंसिपल को ही लिखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम फॉर्मेट एक बार देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। बच्चों, आपको पता होगा सबसे पहले हम ऊपर प्रिंसिपल लिखते हैं, फिर स्कूल का नाम आता है, फिर थर्ड जो हमारा Formal letter का पॉइंट होता है वो होता है हमारा स्कूल का एड्रेस। उसके बाद हम एक लाइन छोड़कर डेट मेंशन करते हैं, ठीक है बच्चों। और डेट हमारी होती है पहले डेट, फिर मंथ और फिर ईयर, इस तरह से फॉर्मेट में। उसके बाद हम सब्जेक्ट लिखते हैं कि हमारा पर्पस क्या है लेटर को लिखने का। फिर बच्चों हम डियर नहीं, डियर नहीं लिखेंगे हम, क्योंकि हमारा Formal letter है, रेस्पेक्टेड, अ, सर या मैडम करके लिखेंगे। डियर हम तब लिखते हैं तब हम इनफॉर्मल लेटर लिखते हैं, लेकिन ये हमारा Formal letter है, इसमें हम रेस्पेक्टेड यूज़ करेंगे। फिर हम बॉडी लिखते हैं कि हम लेटर क्यों लिख रहे हैं, हमारे लेटर लिखने का पर्पस क्या है, हम उसका क्या सोल्यूशन चाहते हैं, ये सब हमारा बॉडी में आ जाता है। उसके बाद बच्चों हम थैंकिंग करते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करते हैं, योर्स ओबिडेंटली या योर्स फेथफुली लिखा जाता है इस तरह के Formal letter में। उसके बाद हम नेम ऑफ द स्टूडेंट और स्टूडेंट का क्लास, सेक्शन, ये सब नीचे मेंशन कर देते हैं। तो बच्चों एक हमें सैम्पल दिया गया है, तब लेकिन हम उसको fill in the blanks form में है उसको कंप्लीट करेंगे। देखिए, fill in the blanks in the following letter to principal using the format above and clues below. बच्चों आप लोगों ने देख ही लिया है कि हम Formal letter में हमारा क्या-क्या फॉर्मेट होता है, क्या-क्या पॉइंट्स हमारे आते हैं। तो अब हमें नीचे कुछ क्लू भी दिए गए हैं जिनसे हम इस लेटर को कंप्लीट करेंगे। पहले हम टॉपिक पढ़ लेते हैं कि हमारा क्या टॉपिक है। देखो बच्चों, write an application to your principal asking her या him to excuse you from attending online classes for four days. हम अपने प्रिंसिपल को लेटर लिख रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं हम उनको कि वो हमें जो हमारी ऑनलाइन क्लास चल रही है हम उससे तीन, अ, फोर डेज़ के लिए उनसे एक्सक्यूज़ मांग रहे हैं कि हम एबल नहीं हैं कि हम ऑनलाइन क्लास अटेंड कर पाएँ, तो वो उसके लिए उनको परमिशन दे। तो बच्चों सबसे पहले आप लोगों को पता ही है कि हम यहाँ पर अब सबसे पहले लिखेंगे द प्रिंसिपल फर्स्ट लाइन में, क्योंकि हम प्रिंसिपल को लेटर लिख रहे हैं। द प्रिंसिपल लिखकर फिर हम अपने स्कूल का नाम डालेंगे। जैसे हमारे स्कूल का नाम जी एस के वी है तो हम ये डालेंगे खजूरी खास।
यमुना विहार है तो यमुना विहार, चांदनी चौक है तो चांदनी चौक, आप लोग इस तरह से कर देना। अपना एड्रेस आप लोगों को स्कूल का पता ही है। फिर बच्चों हम डेट मेंशन करेंगे, यहाँ पर डेट है फोर्टीन्थ। ये देखो बच्चों, अब हमें क्लूज दिए गए हैं, यहाँ से हम क्लूज की हेल्प लेंगे। फोर्टीन December, देखिए ये रहा December, हम लोग यहाँ से December को लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा फोर्टीन्थ December. उसके बाद बच्चों आएगा हमारा कि क्या हमारा सब्जेक्ट है, हम मतलब सब्जेक्ट क्या है, to excuse from online classes. क्या है बच्चों, एप्लीकेशन लिख रहे हैं ना, तो एप्लीकेशन आ जाएगा यहाँ पर। सारा नीचे क्लूज दिए गए हैं ये हमारे, application to excuse from online classes. Respected sir हैं तो सर और मैडम है तो आप मैडम लिखना। इंग्लिश के जो भी आपके सर या मैडम जो भी हैं आप लोग वो लिख लेना। With due respect, R E S P E C T, respect. सारी स्पेलिंग बच्चों आपके नीचे दी हुई हैं तो आप लोग बिल्कुल भी पैनिक मत होना। Respect, it is to inform you that, आपको सूचित किया जाता है कि that I, आई अपना नाम लिख देना, जैसे आपका नाम यहाँ मीना है या जो भी है। I Meena am a student of class, कौन सी क्लास के हो बच्चों आप, एट्थ के हो तो आप एट्थ बी के हैं, सी के हैं या ए के हैं, जो भी सेक्शन है आपका वो लिख देना। I would like to bring to your kind notice, N O T I C E, notice that I will not be able to attend the online classes. उसके बाद बच्चों आप लोग यहाँ पर लिखना to attend the online classes for four days. आप इस योग्य नहीं है कि आप ऑनलाइन क्लासेस चार दिन के लिए अटेंड कर सकें, because my father या मदर, दोनों ही ऑप्शन नीचे दिए गए हैं। Mother is going out of station to attend a family function, attend a family, F A M I family functions. We have only one Android phone, आपके पास केवल एक ही एंड्रॉयड फ़ोन है इन आवर फैमिली, क्योंकि आपकी जो मदर फादर हैं वो आउट ऑफ स्टेशन जा रहे हैं क्योंकि आपके फैमिली फंक्शन है आपके वहाँ पर बाहर, और आपके पास केवल एक ही एंड्रॉयड फ़ोन है आपकी फैमिली में। आई शैल बी, उसके बाद बच्चों आप लोग लिखेंगे यहाँ पर I shall be ग्रेटफुल। देखो यहाँ पर हम लोग ग्रेटफुल यूज़ करेंगे, G R A T E grateful to you. आप बहुत ही कृतज्ञ होंगे if you if you excuse, यदि आप छुट्टी दे दें me from attending online classes from, बच्चों जिन चार दिनों की आपको छुट्टी चाहिए वो आप लोग यहाँ पर लिख देना। तो ऊपर आप एप्लीकेशन पहले दिन की लिख रहे हो, जैसे चौदह दिसंबर को आप लोगों ने एप्लीकेशन लिखी तो पंद्रह से आप लोग छुट्टी मांग लेना ना। पंद्रह बारह से आप लोगों को कितने दिन की छुट्टी चाहिए, चार दिन की, पंद्रह सोलह सत्रह और अट्ठारह, अट्ठारह तक छुट्टी आपको चाहिए। तो आप लोग लिखना यहाँ से फिफ्टीन बारह बीस से लेकर अट्ठारह बारह बीस तक आप लोगों को छुट्टी चाहिए चार दिन की। तो इस तरह से बच्चों आपका लेटर पूरा हो जाता है। ये नीचे देखो हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करेंगे, योर्स लिखेंगे यहाँ पर, और उसके बाद ओबिडेंटली लिखा हुआ ही है। फिर अपना नाम लिखना आप, जैसे हमने ऊपर मीना लिखा था, और उसके बाद आप अपनी क्लास लिखना, एट्थ ए है तो एट्थ ए, बी है तो बी, अपना रोल नंबर भी डाल देना बच्चों। लेकिन अब आपकी ये फॉर्मेट लेटर कंप्लीट होता है बच्चों। सारे ही हमने क्लू यूज़ कर चुके हैं हम। देखो notice, android, sir madam, grateful, able, application, inform, December, respect, family, online classes, yours, excuse, four days, father mother, सारे ही एसक्यू सारे ही क्लूज हमने ऊपर लेटर में यूज़ किए हैं। तो बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.